दुनिया में सबसे ज्यादा गरीब हिंदुस्तान में है। जी हां, ये कहना है वर्ल्ड बैंक का। वर्ल्ड बैंक ने पॉवर्टी एंड शेयर्स प्रॉस्पेरिटी के नाम से रिपोर्ट जारी की है, जिसके मुताबिक भारत में साल 2013 में सबसे ज्यादा गरीब थे और उस वक्त देश की करीब 30% आबादी की रोजाना इनकम करीब 126 रुपए या इससे भी कम थी। भारत के बाद नाइजीरिया का नंबर आता है। ये रिपोर्ट देखिए।
भारत में सबसे ज्यादा गरीब, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट में खुलासा। दुनिया का हर तीसरा गरीब भारतीय। दुनिया में तेजी से बढ़ते देशों में से एक हिंदुस्तान, जिसे पिछले महीने ही न्यू वर्ल्ड वेल्थ की रिपोर्ट में दुनिया के सबसे अमीर देशों की फहरिस्त में शामिल किया गया था। कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और इटली जैसे देशों को पछाड़ते हुए हिंदुस्तान ने टॉप 10 अमीर देशों में 7वां स्थान हासिल किया। मुंबई, दिल्ली और बेंगलुरु जैसे शहरों को सबसे अमीर शहर बताया गया, लेकिन इन्हीं शहरों में एक और हकीकत भी रहती है। जी हां, जो हिंदुस्तान एक के बाद एक कामयाबी के शिखर पर चढ़कर जीत का पताका फहरा रहा है, उसी भारत में इंटरनेशनल पॉवर्टी लाइन के नीचे रहने वाले लोगों की आबादी सबसे ज्यादा है। यह हकीकत वर्ल्ड बैंक की ताजा रिपोर्ट में सामने आई है। वर्ल्ड बैंक ने पॉवर्टी एंड शेयर्स प्रॉस्पेरिटी के नाम से रिपोर्ट जारी की है। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया का हर तीसरा गरीब भारत में रहता है। साथ ही भारत में साल 2013 में सबसे ज्यादा गरीब थे। उस वक्त देश के 22.4 करोड़ लोग यानी करीब 30% आबादी की रोजाना इनकम 126.46 रुपए या इससे भी कम थी। भारत के बाद नाइजीरिया का नंबर आता है। नाइजीरिया में कुल 8.6 करोड़ आबादी गरीबी रेखा के नीचे है। भारत में नाइजीरिया से 2.5 गुना ज्यादा गरीब है। रिपोर्ट के मुताबिक पिछले साल की तुलना में इस साल अति गरीबी में कमी आई है। रिपोर्ट में कहा गया है कि भारत, चीन, इंडोनेशिया और दूसरे एशिया पैसिफिक इलाकों में हुए विकास की वजह से ऐसा हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक भारत में टॉप 10% आबादी की औसत आय ही अमेरिका और चीन के 40% की औसत आय के बराबर थी। भारत में सालाना औसत आय 44,193 रुपए है। अमेरिका में 5 लाख से ज्यादा है। मौजूदा समय में दुनिया के सबसे ज्यादा अति गरीब लोग सब सहारन अफ्रीका और साउथ एशिया में रहते हैं। सब सहारा में हर दूसरा व्यक्ति गरीब है, जबकि भारत में 3 में से 1 गरीब है।
वर्ल्ड बैंक की इस रिपोर्ट में 83 देशों में से 60 देशों ने अपने आंकड़े साझा किए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक वित्तीय संकट के बावजूद साल 2008 से 2013 के बीच इन देशों में गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले 40% लोगों की आमदनी में इजाफा हुआ है। खास बात यह है कि इन देशों में दुनिया की 67% आबादी रहती है और खास बात यह है कि यह रिपोर्ट ऐसे वक्त में आई है जब पिछले ही महीने न्यू वर्ल्ड वेल्थ की रिपोर्ट में भारत को सबसे अमीर देशों के लिस्ट में शामिल किया गया था। ऐसे में सवाल ये उठता है कि जिस तरह से भारत तरक्की कर रहा है, क्या उसी तरह से भारत में गरीबी भी बढ़ रही है? International desk, India 24/7।